नमस्कार दोस्तों, udaan ias academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे अभ्यर्थी बार-बार ये सवाल कर रहे थे कि सर cgpsc के लिए फाउंडेशन बैच आपके यहाँ कब शुरू होगी। इसके अलावा बहुत सारे अभ्यर्थी जो UPSC की तैयारी करना चाहते हैं वो UPSC के बैच से संबंधित जानकारी मांग रहे थे। तो आप सभी को बता दूं कि udaan ias academy के द्वारा 22 अगस्त से एक बैच cgpsc प्री प्लस मेंस की एक फाउंडेशन बैच आपके लिए डाली जा रही है। ये cgpsc प्री प्लस मेंस की जो बैच है ये आपको ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन यानी ऑफलाइन प्लस रिकॉर्डेड दोनों ही मोड पर आपको उपलब्ध हो जाएंगे। इसके अलावा आपको इन क्लासेस की रिकॉर्डेड वीडियोस आपको उपलब्ध कराई जाएगी। आप सभी जानते हैं कि cgpsc की जो परीक्षा है ये त्रिचरणीय परीक्षा है, जिसके अंतर्गत आप तीन अलग-अलग चरण देखते हैं, जिसमें सबसे पहले आप प्रीलिम्स का एग्जाम देखते हैं, फिर मेंस का एग्जाम देखते हैं और फिर जब आप प्री और मेंस क्लियर कर लेते हैं उसके बाद इंटरव्यू आपका होता है। ये तीन चरणों में आपका एग्जाम क्लियर होता है। प्रीलिम्स की यदि मैं बात करूं तो प्रीलिम्स में आपको दो पेपर देने होते हैं, एक ही दिन दोनों पेपर होता है, जिसमें पहला पेपर जो होता है वो जीएस का पेपर होता है, यानी जनरल स्टडीज सामान्य अध्ययन का एग्जाम होता है, सामान्य अध्ययन का एग्जाम होता है। और दूसरा जो पेपर होता है वो होता है सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट यानी सी सेट का एग्जाम। यदि मैं जीएस की बात करूं तो जीएस का जो एग्जाम है इसमें कई अलग-अलग सेक्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसमें सबसे पहले मैं रखता हूं छत्तीसगढ़ वाले सेक्शन को। छत्तीसगढ़ वाला सेक्शन जो है यहां से लगभग औसतन 50 प्रश्न हर बार एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। इसके अलावा बाकी के 50 प्रश्न इंडियन जीएस से आते हैं। इंडियन जीएस, अब इंडियन जीएस के अंतर्गत आप सभी को पता है भारत का इतिहास, भारत का इतिहास, भारत का भूगोल, भारत का संविधान, इसके अलावा भारत की अर्थव्यवस्था, इसके अलावा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, और साथ ही समसामयिक घटनाक्रम यानी करंट अफेयर यहां पर आपको पूछा जाता है, समसामयिक घटनाक्रम। तो इन सारे सेक्शन को मिला करके आपके 50 अंक के प्रश्न बनते हैं और 50 अंक आपको छत्तीसगढ़ वाले सेक्शन से पूछता है। छत्तीसगढ़ वाले सेक्शन में भी यही सारे सेक्शन मिलेंगे, जैसे छत्तीसगढ़ का इतिहास, छत्तीसगढ़ का भूगोल, इसके अलावा छत्तीसगढ़ की प्रशासनिक व्यवस्था आपको पढ़नी होती है, छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, आर्थिक सर्वेक्षण आपको देखना होता है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ का करंट अफेयर आपको पढ़ना होता है। तो प्रीलिम्स की तैयारी आपको अलग से करनी होती है। इसके बाद यदि हम बात करें मेंस की, अच्छा पहले सी सेट की बात कर ले तो सी सेट में आप सभी को पता है कि सी सेट का पेपर जो होता है ये क्वालिफाइंग होता है, क्वालिफाइंग पेपर होता है जिसमें 100 प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, 200 अंक का प्रश्न पत्र होता है। सामान्य अभ्यर्थियों के लिए 33% अंक लाना अनिवार्य होता है, जबकि रिजर्व कैटेगरी के लिए 23% अंक लाना अनिवार्य होता है। अब जो मेरिट है, ये तो आप अगर क्वालिफाई कर लेते हैं तो मेरिट जो है वो निर्धारित होता है जीएस के आधार पर। जीएस के आधार पर मेरिट लिस्ट बनता है और वहां पर कुछ अभ्यर्थी जो हैं, सामान्यतः जितने पद आते हैं उसके 15 गुना अभ्यर्थियों को मेंस पेपर के लिए क्वालिफाई करना होता है। 15% अभ्यर्थी जो हैं, है ना, वो क्वालिफाई करते हैं मेंस के लिए। 15 गुना कहा जाए, 15% ना कहे, 15 गुना, यानी अगर मान लीजिए 100 पद आया है तो 1500 लोग मेंस का पेपर देंगे, ऐसा प्रावधान यहां पर मिलता है। अब जब आप मेंस का पेपर देंगे तो आप सभी को मेंस में कुल 7 पेपर देने होते हैं। 7 पेपर आपको देने होते हैं। सबसे पहला जो पेपर होता है वो होता है भाषा का। आपको थोड़ा डिटेल जानकारी दूं तो पहला जो पेपर है, पेपर 1 इसको कहा जाता है, और ये पेपर होता है भाषा का। भाषा के अंतर्गत 3 भाषाओं के प्रश्न पत्र आपको मिलेंगे, या यूं कहा जाए कि इसमें 3 भाषाएं शामिल होती हैं इस प्रश्न पत्र में। पहली भाषा है हिंदी भाषा, जिससे 100 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। दूसरी भाषा है इंग्लिश, इंग्लिश लैंग्वेज है, यहां से 50 अंक के। और तीसरा, तीसरी भाषा है छत्तीसगढ़ी भाषा, जहां से आपको 50 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कुल 200 अंक का ये प्रश्न पत्र होता है और ये पेपर बहुत बहुत कहा जाए कि ये अच्छा खासा स्कोर करके आपको देता है। अब यदि हम बात करें पेपर 2 की, तो पेपर 2 भी 200 अंक का प्रश्न पत्र है और ये निबंध का प्रश्न पत्र है।
निबंध के प्रश्न पत्र में चार निबंध आपको लिखने होते हैं, जिसमें दो राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों से संबंधित होते हैं, जबकि दो छत्तीसगढ़ के स्तर से संबंधित होते हैं। छत्तीसगढ़ के स्तर से संबंधित होते हैं। तो यहाँ पर कुल 50-50 अंक के चार निबंध आपको एग्जाम में पूछता है और इस तरीके से कुल 200 अंक का प्रश्न पत्र ये आपका बनता है। ये पेपर टू है। पेपर थ्री की यदि मैं बात करूं, पेपर नंबर तीन, ये जो प्रश्न पत्र है ये भारत का इतिहास, छत्तीसगढ़ का इतिहास और भारत का संविधान और लोक प्रशासन, इन भागों से मिलकर बनता है। पेपर नंबर तीन से लेकर के पेपर नंबर सात तक का जो प्रश्न पत्र है ये तीन तीन भागों में बटा हुआ मिलेगा और यहां पर अंकों का विभाजन कुछ इस तरीके से होता है। पचहत्तर अंक का भाग एक, पचास अंक का भाग दो और फिर पचहत्तर अंक का भाग तीन। पेपर तीन से लेकर के पेपर सात तक यानी पांच प्रश्न पत्र आपको इसी फॉर्मेट में बटे हुए मिलेंगे। पेपर तीन की यदि मैं बात करूं तो इसमें तीन भाग कौन-कौन से हैं, तो इसमें सबसे पहला भाग है भारत का इतिहास, इससे पचहत्तर अंक के प्रश्न आते हैं। दूसरा भाग कहलाता है संविधान एवं लोक प्रशासन। संविधान और लोक प्रशासन मिलाकर के आपको 50 अंक का प्रश्न पूछा जाता है। फिर तीसरे भाग में है छत्तीसगढ़ का इतिहास और यहां से भी 75 अंक के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। ये पेपर तीन है। पेपर चार की यदि मैं बात करूं तो पेपर चार जो है यह है जीएस नंबर टू और इसके अंतर्गत तीन भाग आपको फिर से मिलेंगे। पहले भाग में आपको मिलेगा विज्ञान, सामान्य विज्ञान आपको देखने को मिलेगा और सामान्य विज्ञान में भी तीन जो बेसिक सब्जेक्ट हैं यानी रसायन, रसायन शास्त्र, भौतिकी और जीव विज्ञान, इन तीनों का भाग मिला करके आपको 75 अंक का प्रश्न पूछा जाता है। फिर दूसरे भाग में यदि देखा जाए तो दूसरे भाग में गणित एवं तार्किक योग्यता, तार्किक अभियोग्यता एवं सामान्य गणित, यहां से आपको 50 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। तीसरे भाग में प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण, प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण से प्रश्न पूछे जाते हैं और ये सेक्शन भी आपका 75 अंक का होता है। तो पेपर चार भी आपका 200 अंक का प्रश्न पत्र बनता है। अब अगले भाग में आप आएँगे तो पेपर नंबर पाँच है। पेपर नंबर पाँच की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ से तीन भाग फिर से बटे हुए मिलेंगे। पहले भाग में भारत एवं छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, पहले भाग में ही भारत और छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था आपको देखने को मिलती है। दूसरे भाग में आपको देखने को मिलेगा भारत का भूगोल, भारत का भूगोल। तीसरे भाग में आपको मिलेगा छत्तीसगढ़ का भूगोल, छत्तीसगढ़ का भूगोल। इसमें भी वही 75, 50 और 75 इस प्रकार से अंकों का बंटवारा होता है। ये पेपर पाँच यानी जीएस नंबर तीन की बात हुई। ये जीएस वन, इसको जीएस वन बोला जाता है, ये जीएस टू है और ये है जीएस थ्री। इसके बाद अगला जो पेपर है वो है पेपर नंबर छह, और पेपर नंबर छह में तीन भाग आपको मिलेंगे। पहले भाग में है दर्शन शास्त्र, कुछ महत्वपूर्ण और मूलभूत जो दर्शन की संकल्पनाएँ हैं वो हम इसमें पढ़ते हैं। कुछ महत्वपूर्ण दार्शनिकों के मत पढ़ते हैं, उनके सिद्धांत पढ़ते हैं और इसके अंतर्गत कुल 75 अंक के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। दूसरे भाग में समाजशास्त्र है, समाजशास्त्र से आपको 50 अंक का प्रश्न पूछा जाता है। तीसरे भाग में छत्तीसगढ़ के, तीसरे भाग में छत्तीसगढ़ की कला एवं संस्कृति, यहाँ से कुल 75 अंक के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो कुल 200 अंक का प्रश्न पत्र पेपर नंबर 6 भी है। पेपर नंबर 7 की यदि मैं बात करूँ तो पेपर नंबर 7 भी तीन भागों में बटा हुआ है। पहले भाग में, पहले भाग को आप दो भागों में बांट सकते हैं। कुछ महत्वपूर्ण अधिनियम आपको इसके अंतर्गत पढ़ने हैं, जैसे आरटीआई एक्ट है, टोनी प्रताड़ना अधिनियम है, है ना। इसके अलावा सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम है, महिला सुरक्षा अधिनियम है, वन्यजीव एवं पर्यावरण जो अधिनियम है वो आपको पढ़ना है। तो कुछ अधिनियम वहाँ पर बाकायदा सिलेबस में मेंशन किए गए हैं, उन अधिनियमों को इसके अंतर्गत देखना है। एस टी एक्ट है, जिसको एट्रोसिटी एक्ट आप बोलते हैं, अनुसूचित जाति एवं जनजाति संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी, वो भी आपको पढ़ना है। तो अधिनियम वाला पार्ट जो है यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। साथ ही पहले पार्ट में है छत्तीसगढ़ की जन कल्याणकारी योजनाएँ, और योजनाओं से और अधिनियम मिला करके कुल 75 अंक के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। दूसरे भाग में अंतरराष्ट्रीय संगठनों के बारे में आपको पढ़ना होता है। अंतरराष्ट्रीय संगठन, इसके अलावा खेल, यहां से प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तीसरे भाग में जब आप पहुंचेंगे तो यहां पर कुछ महत्वपूर्ण शैक्षणिक संस्थाओं के बारे में आपको पूछा जाता है। शैक्षणिक संस्थान जैसे आईटीआई क्या है, आईआईटी क्या है, इसके अलावा आईआईएम क्या है, एनआईटी क्या है, जो इंजीनियरिंग कॉलेज हैं या लाइवलीहुड कॉलेज है उनकी क्या वैल्यू होती है, एनसीईआरटी क्या होता है, एससीईआरटी क्या है, इग्नू क्या है, जो ओपन कॉलेज होते हैं वो क्या होते हैं, उन सब के बारे में आपको पार्ट थ्री में पढ़ना होता है पेपर सेवन के। तो 75, 50 और 75 कुल 200 अंक का प्रश्न पत्र आपका पेपर नंबर सात। तो ये सात प्रश्न पत्र आपको देने होते हैं मुख्य परीक्षा के दौरान। और ये जो सात प्रश्न पत्र हैं कुल मिलाकर यदि देखा जाए तो 1400 अंक का आपका मेंस का पेपर होता है। प्रीलिम्स जब आप क्वालिफाई कर लेते हैं, प्रीलिम्स निकालने के बाद जब आप मेंस पहुंचते हैं तो मेंस में सात पेपर आपको देने हैं जो कि कुल 1400 अंक के हैं। और इन्हीं 1400 अंकों में आप जितने अधिकतम अंक लाते हैं उसके आधार पर आप पहुंचते हैं इंटरव्यू में। यदि आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो वहां पर आपको बुलाया जाता है इंटरव्यू के लिए, और इंटरव्यू जो है ये 100 अंक का होता है। तो कुल ये जो cgpsc का एग्जाम है, मेंस से लेकर यदि मैं इंटरव्यू तक के चयन प्रक्रिया की बात करूं तो कुल 1500 अंकों का आपका जो मेरिट है वो बनता है। इसमें आप जितने अंक लाएंगे उसके आधार पर आपकी रैंक निर्धारित की जाती है। तो ये सामान्य जानकारी cgpsc की, जिसमें आपने प्रीलिम्स से लेकर के मेंस की और इंटरव्यू की आपने बात की, और इन्हीं सब की तैयारी कराने के लिए udaan ias academy के द्वारा ये जो बैच है 22 अगस्त की, ये लाई जा रही है। ये 22 अगस्त से ये बैच प्रारंभ हो रही है और ये जो बैच है ये हमारे रायपुर हेड ऑफिस में संचालित की जाएगी। ये जो बैच है इसका समय शाम साढ़े पांच से लेकर के साढ़े आठ बजे तक होगा। काफी अनुभवी शिक्षक हैं, बहुत बार मेंस दे चुके हैं, इंटरव्यू में अपीयर हो चुके हैं हमारे जो शिक्षक हैं। इसके अलावा चयनित जो अभ्यर्थी हैं वो भी आपको समय-समय पर आकर के गाइड करते हैं। तो काफी सारी सुविधाएं आपको इस बैच के द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। इस बैच की यदि मैं बात करूं तो ये बैच ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन दोनों ही मोड में उपलब्ध होगा। इसके अलावा जो अभ्यर्थी ऑफलाइन मोड में ये बैच लेते हैं, परचेस करते हैं, उनको ऑनलाइन की सुविधा तो उपलब्ध होगी ही, साथ में उनको रिकॉर्डेड वीडियोस की सुविधा भी उपलब्ध होगी। इसके अलावा जो अभ्यर्थी ऑनलाइन एडमिशन ले रहे हैं उनको रिकॉर्डेड वीडियोस की सुविधा उपलब्ध होगी निःशुल्क। इसके अलावा प्रत्येक क्लास का आपको पीडीएफ उपलब्ध कराया जाएगा, जो कि आपके नोट्स बनाने में काफी सहायक होते हैं। तो नोट्स बनाने के लिए आप पीडीएफ का भी यूज कर सकते हैं। जो क्लास में आपको पढ़ाया जाएगा वही सारी चीजें आपको पीडीएफ के माध्यम से उपलब्ध कराई जाएंगी। अब यदि इस बैच की बात करूं तो ये चूंकि इंटीग्रेटेड बैच है, फाउंडेशन बैच है, इसीलिए एकदम बेसिक से आपकी तैयारी कराई जाएगी। ड्यूरेशन थोड़ा सा ज्यादा होगा, लेकिन ये यकीन मानिए जब आप इस बैच को तैयार कर लेंगे तो आपकी तैयारी काफी आगे जा चुकी होगी। तो इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आप इन दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और यदि आपको ऑफलाइन मोड में इसको ज्वाइन करना है तो आप हमारे हेड ऑफिस आकर के संपर्क कर सकते हैं। हेड ऑफिस का पता है लोकायन भवन, एकात्मक परिसर के पास, एकात्मक परिसर के पास, दैनिक भास्कर प्रेस रोड, रजबंधा मैदान जो है यहाँ, वहां पर यह बैच आयोजित किया जाएगा। और यदि आप इसको ऑफलाइन या ऑनलाइन किसी भी मोड पर उपलब्ध करना चाहते हैं या इससे संबंधित अन्य कोई जानकारी चाहते हैं तो आप इन दिए गए किसी भी नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। जैसे एक नंबर मैं यहां पर लिख देता हूं, nine six one seven seven zero two eight six two, इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं, या ऑफिस का जो नंबर है zero seven seven one four three three seven nine seven nine, आप इन दोनों में से किसी भी नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो ये बैच आपके लिए है, जल्द से जल्द आप इसको इसमें रजिस्ट्रेशन कर लीजिए क्योंकि सीटें बहुत सीमित होती हैं। इसके बाद एक और जानकारी आपके लिए है कि बहुत सारे अभ्यर्थी जो यूपीएससी के बैच से जुड़ना चाहते थे, आप सभी के लिए भी एक विशेष बैच हमारे द्वारा लाया गया है। ये बैच शुरू होने वाला है 28 अगस्त से। 28 अगस्त से ये बैच शुरू हो रही है, जो कि शाम साढ़े पांच बजे से लेकर के शाम को साढ़े आठ बजे तक संचालित की जाएगी। और ये बैच भी हमारे रायपुर के रजबंधा मैदान में यानी हेड ऑफिस में इसका संचालन किया जाएगा। अब इस बैच की यदि मैं बात करूं तो इस बैच से भी जो शिक्षक जुड़े हुए हैं वो कहीं ना कहीं काफी एक्सपीरियंस्ड हैं, वो यूपीएससी का इंटरव्यू दे चुके हैं। इसके अलावा हमारे डायरेक्टर सर खुद इसकी क्लास लेंगे, साथ ही सी सेट की तैयारी कराने के लिए रवि सर होंगे, यूपीएससी मेंस अपीयर्ड हमारे Sankalp sir, Saumitra sir, Abhishek sir, ये आपको समय-समय पर सारी चीजें आपको बताते रहेंगे कि किस सब्जेक्ट को कैसे तैयार करना है, आप कौन से ऑप्शनल में ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि वहां पर ऑप्शनल सब्जेक्ट चलता है, तो किस ऑप्शनल में आपके सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा होंगे, ये सारी चीजें आप सर से आकर के, किसी भी सर से आकर के आप डिस्कस कर सकते हैं।
इसके अलावा स्पेशल गाइडेंस के रूप में हमारे पास अरुण सर होंगे और योगेश्वर सर होंगे, जो कि खुद कई बार यूपीएससी का इंटरव्यू दे चुके हैं। तो आपके लिए जो एक कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी करना चाहते हैं यूपीएससी की, आप सभी के लिए 28 अगस्त से शाम साढ़े पांच बजे से साढ़े आठ बजे तक ये बैच आपकी संचालित होंगी और इस बैच की भी जानकारी के लिए आप इन्हीं नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं जो मैंने आपको यहाँ पर cgpsc वाले में बताया था। आप इन्हीं नंबरों पर संपर्क करके इन बैचेस की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो जल्द से जल्द इन दोनों बैचेस को ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।